तो वहीं आगामी बजट को लेकर प्रिदानमंत्री नवेंद्र मोदी ने कहा कि कल हम जो बजट पेश करेंगे वो अम्रितकाल का महत्वपूर्ण बजट है हमें पात साल का जो अवसर मिला है ये बजट हमारे उन पांच साल की दिशा को तै करेगा ये बजट 2047 के विक्सित भारत के सपने को मजबूती देने वाला होगा हर देशवासी के लिए बड़े गल्फ की बात है कि भारत बड़ी अर्थ विवस्था वाले देशों में सबसे तेजगती से आगे बढ़ने वाला देश है गतीन वर्षों में लगताव आठ प्रदीशत घ्रोथ के साथ हम आगे बढ़ वें ये बजट 17 है मैं देश वासियों को जो गारंटी देता रहा हूँ क्रमा शहरुप से उन गारंटीयों को जमीन पर उतारना इस लक्ष को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं ये बजट अमरित काल का एक महत्वपूंग बजट है हमें पांच साल का जो आउसर मिला है आज का बजट हमारे उन पांच साल के काईरे की दिशा भी ताय करेगा और ये बजट ट्वेंटी फोर्टी सेवन जब आजादी के सो साल होंगे तब विक्सित भारत का जो हमारा सपना है उस सपने को पूरा करने की मजबूत नीव वाला बजट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे हर देश वासी के लिए एक गर्व की बात है कि भारत बड़ी एकोनमी वाले देशों में सबसे तेज गती से आगे बढ़ने वाला देश हैं गत तीन वर्षों में लगातार आठ प्रतिशद ग्रोथ के साथ एट परसेंट ग्रोथ के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं हम ग्रोव कर रहे हैं आज भारत में पॉजिटिव आउटलूक इन्वेस्टमेंट और परफॉर्फॉर्मेंस एक प्रकार से अपर्चुनिटीज की पीक पर है